हेलो प्रेंज तो आज का हमारा टॉपिक है रिप्रोडुक्टिव इस्ट्रेटिजीज यह एनिमल बिहेवियर एमर्सी फर्स्ट सेमेस्टर का टॉपिक है सबसे पहले हम देखेंगे सांपसी सांपसिस में इंट्रोड़ाक्षन डैफिनेशन मैथड़ सॉप रिप्रोडलक्षन इसमें आएगा पहला एश्योल रिप्रोड़क्षन और सेकन्ड और इस्टट्रोड़न। फिर चौथा है ह्मिपेश्टिज में फिर पाच्वा है टाइ प्रक्रिती में अपने इस पेसीच को बनाए रखने के लिए रिप्रोड़क्सन की ख्रिया होती है और प्रजनन के लिए बनाए गए कुछ नियम या रणीतियों को ही प्रजनन रणीतिया या रिप्रोडक्टिव इस्ट्राटेजिस कहते हैं यानि कि जो reproduction के लिए बनाई गई रणनीतियां होती है उसको हम लोग reproductive strategies कहते हैं प्रकृति के अनुसार प्रजनन रणनीतियां या फिर reproduction rules या फिर वैवहार एक रुपात्मक या सारेरी कनुगूलन के एक सैट का प्रतिनिधित्व करती है ये मैटिंग और fertilization की शंभावना में सुधार करती है और सिशु के जीवित रहने को बढ़ाती है सेटन दिखेंगे रफिनिशन एक प्रजनन रणनीति को उस तरीके के रूप में परिभासित किया जाता है जिसमें एक प्रजाती वैवहार सैंतान प्रेदा करने के लिए उर् उर्जा को वास्तविक संतानों और मातापिता की देख फाल में बदल दिया जाता है यानि कि जो रिप्रोडक्शन के टाइप जो एनर्जी उत्पन होती है उसको हम लोग डिवाइट करते हैं उसको यहां पर उर्जा का वंतन बोला गया है प्रिधर देखेंगे method of reproduction टू ट के वाल एक जनक या फिर एक जीव भाग लेती है जथा यूगमक यानि की gamit की उपस्तिती अत्वान उपस्तिती में नए जीव का निर्माण होता है उसको अलगी जनन कहते हैं इसमें विसस्ताइं देखेंगे पहला है कि यह एक जनकी अविधी है यानि की monoparental होता है second है उत्पन और संत्ति अपने जनक के समानता रखती है यानि की अपने parents के समान होती है और third है prior or gamit का निर्माण नहीं होता है और निशेचन भी नहीं होता है कि इसमें नहीं होता है asexual reproduction में हम लोग देखेंगे asexual reproduction के कुछ example तो पहला हम लोग देखेंगे binary fusion में हम लोग amoeba का example देखेंगे binary fusion भी खंटन वहाँ प्रक्रिया है जिससे parent cell लगभग equal size के two daughter cell में डिवाइड होते है binary fusion unicellular cells और्गनिजम में पाई जाती है और example है amoeba amoeba को देखेंगे इसके शरीर के कोई सब एक पार्ट हको नुक ले ले तो उसमें से नया जीव उत्पन हो जाता है तो amoeba में binary fusion पा अब जाकार की कोशिका होती है यहां एक कोशिक जीव है इसका shape irregular होता है amoeba को कोई regular shape नहीं होता है ना permanent shape नहीं होता है amoeba में binary fusion देखें तो इसमें एक parent होता है जिसमें एक nucleus होता है amoeba में nucleus में इतनी capacity होती है कि वह जो genetic material होता है वह reproduction कर सकता है reproduction अर्थात photocopy अर्थात division के कारण दो भागों में divide होने के कारण तयार हो जाता है अब 3rd stage में है nucleus का दो भागों में divide हो जोगा होता है और इसमें nucleus भी parent जिससे हम daughter cell कहते है nucleus विसमें present होगा कि देखेंगे second budding organism budding as sexual production का एक साधान है जिससे एक नया व्यक्ति parent के प्रकोप से विख्षित होता है और अलग हो जाता है और सतंत्र रूप से रहता है budding समाने जूप से कुछ invertebrates animal जैसे की hydra में होती है hydra में क्या होता है पहला है parent cell देखें hydra फिर second में देखें इसमें एक बर्ड निकल आता है फिर वो बर्ड थर्ड आईग्रा में देखें वो बर्ड थोड़ा बड़ा हो जाता है और fourth में देखें वो बर्ड अलग से एक तुकड़ा एक परिपाप को पूरी तरह से डेवलाव व्यक्ति में मतलब की व्यक्ति यहां पर गलत हो गया है यहां पे जीव लिखेंगा डेवलाव जीव में परिवयर्तित हो जाता है कई समुद्रे तारे विखंटां द्वारा एक्ट्वाल रिप्रोड करते हैं और इस उत्पत्ति करेगा तो इसका यह बैस्ट इक्जामपल है अब हम लोग देखेंगे सेकेंड सेक्ट्वाल रिप्रोडक्शन इसमें जी उत्पन न करने हैं तो दो पैरेंट्स भाग लेते हैं पहला क्या भाग लेता है और दूसरा होता है इस पाम दोनों भाग लेके जैगो इसमें रिप्रोड़क्शन बॉड़ी के अंदर मेल और फीमेल गैमि य। सब्सक्राइब धाया जाता है है अब लोग सेकेंड रिखेंगे एक्स्टरनल फॉटिलाइजेशन इसे जीव के शरीर के बाहर होने के लिए फॉटिलाइजेशन को एक्स्टरनल कर देते हैं इससे यूगमक अधीग संख्या में उत्पन किया जाते हैं पिर है 14 तेखेंगे हर्मीth फैरृड टिज्म यानि कि उभहलिंगी उभहलिंगी को हम लोग हर्मी फैरृड टिज्म वलते हैं उभहलिंगी जी या पादप उसे कहते हैं जो एक ही समय अथ्वा विभीना समयों पर इस्त्री एवं पूरुज दोनों प्रकार के प्रजणन को शिकाय उत्पन करते हैं इसके इसपस्ट उदारण होते हैं जनत्वों में पादप से पादप में तथा केच्वों में देखने को मिलता है यानि कि जो उभैलिंगी होंगे उसमें मेल वाला पार्ट भी एकी वाड़ी में होगा और फीमेल वाला पार्ट भी एकी वाड़ी में होगा अब 500 देखें हैं हमोग टाइप साफ हर्मी फैरोडिटिजम तो पहला है sequential हर्मी फैरोडिटिजम sequential हर्मी फैरोडाइट या अनुक्रमी को भैलिंगी पन एक प्रकाय को भैलिंगी पन है जो कई मचलियों, गेस्टो, पोड़ और पॉद्ध में होती है, ये थ्री टाइप के होते हैं, पहला होता है, प्रोटो ड्राइप, और गनीजम इस बर्न एज अ मेल एंड चेंज टू फीमेल, कलर फीच एक कलर मतलब कि इसमें जो और गनीजम होता है, वो बर्न होता है मेल के इसका एक्जामपल है, क्लोवन फीच, एक कलर फूल है, जो सीमून के स्वाजीमन में रहती है, क्लोवन फीच सुरू में मेल होती है, लेकिन ग्रूप में सबसे बड़ी फीच एक फीमेल के रूप में बदल जाती है, और हम लग देखेंगे, प्रोटो जीनी, और गनीजम इसका एक्जामपल है, रैसे न्हीं संतने सबसे लग फीमेल होती है, सेखेंगे पनीजम बदल आव। प्रोड़क्टिव पार्ट होती हैं लेकिन जीवन में विभीनर ग्रूप में कारे करते हैं और एक्जाम्पल है इसमें कि सैट्रस डॉल कि कैरल रीप फीस का समुहां फीर है सिमल टोना सर्मय फेरोडिजम होते हैं उन में से एक है अनुक्रमिक उभेलिंगवाद और दूस्रा है उभेलिंगवाद का ही एक रूप है इस रूप में एक वैक्टि के दोनों प्रकार की में पैदा कर सकते हैं अर्थाद ये अपने ही अंडों को अपने ही इस पंप से निशेशीत कर सकती है ये गूड़िस में पाया जाता है इसका एक्जामपल है अर्थ वाम तीरह स्ट्रेटेजिस किसी लक्ष की प्राप्ति के लिए बनाई गई कारय यूजना को समान यर्थ में रणनिती कहते हैं इन्हें दो ग्रूप में डिवाइट किया जाता है पहला है के स्ट्रेटेजिस और दूसरा है आर स्ट्रेटेजिस पहला हम लोग देखेंगे के स्ट् प्रजातियां जिनकी आपादी उनकी जैविक चमता आर पर नियंतरित रहती है एक रणिती को देश्यों की प्राप्ति के लिए निर्मित किया जाता है जग्तियों का लाव उठाने के तरीकों को निर्धारित करता है कमजोरियों को निर्धारित करता है जिसके भीतर निर्ना किये जा सकते हैं और आठवाम हम लोग देखेंगे disadvantage of strategies सहयोग को बदलने के लिए और बढ़ावा देने के लिए प्रतिरोध को कम करना also disadvantage है strategies एक संगठन management प्रक्रिया जटिल समय लेने वाली और लागू करने में कथीन है नैंथ में है important of strategies reproductive strategies एक संगठन organization के लिए important है यह human strategies को एक विशिष्ट दिशा प्रधान करती है strategies reproduction के लिए important रोपे करती है 10th में conclusion overall study से पता चलता है कि reproductive strategies structural and functional and behavior adaptation में महतोगोण भूमिका देता है सिक्टियों का लाब उठाने यां तरीकों को निर्धारित करना उचित दिशा प्रधान करता है और यह पता चलता है कि reproduction के two type sexual और asexual reproduction और hermiphyrodities में उनके type का ध्यान किया जिसके example में अर्थ हो उनको देखा इसके बाद इसके advantage और इस advantage को भी देखा और इपरेंज से इसमें डॉक्तर पी नेट रंजन और second है बाइए नेट